Hello students of class twelfth economics की बुक में बेटा चैप्टर नंबर वन आपका चल रहा है। बिना टाइम वेस्ट की हम उस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं बेटा, और मैं आपको बार बार बोल रही हूँ अपने नोट्स प्रिपेयर करते जाना, जिनके पास बुक्स नहीं है अपना लॉस मत करो बेटा। जी आपकी TR jain की बुक से ही मैं डाटा उठा रही हूँ, कहीं और से मैंने नहीं उठाया, इसलिए प्लीज़ नोट्स बनाते जाओ, आपका खुद का फ़ायदा बेटे, ठीक है। अब देखो स्कोप एंड सिग्निफिकेंस, ये हमारा टॉपिक रह गया था चैप्टर वन का, इसके साथ ही हमारा चैप्टर वन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। Scope and significance of macro economics है, यानी कि आज हमने पढ़ना है कि जो macroeconomics है इसका स्कोप कितना बड़ा है और इसके फायदे क्या हैं, ये पढ़ना है हमने। सबसे पहले मैं आपको स्कोप रीड करवाऊँगी, फिर मैं सिग्निफिकेंस रीड करवाऊँगी, ठीक है। स्कोप, सबसे पहले macroeconomics को मतलब क्या है कि हम इकोनॉमी की एज अ होल स्टडी करते हैं, इकोनॉमी के जितने मुद्दे हैं वो स्टडी करते हैं। एम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट का मुद्दा हो गया, फुल एम्प्लॉयमेंट का मुद्दा हो गया, लोगों का लाइफ ऑफ स्टैंडर्ड का मुद्दा, लोगों का सोशल वेलफेयर का मुद्दा हो गया, एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई की बात हो गई, ये सब macroeconomics में आता है बेटे। तो ऑब्वियस है देश की इनकम भी macroeconomics से ही आती है। तो जो देश की इनकम है जिसको हम नेशनल इनकम बोलते हैं, एंड रिलेटेड एग्रीगेट्स, जो नेशनल इनकम से जुड़े हुए तथ्य हैं, तथ्य हैं, जो इससे जुड़े हुए फैक्ट्स हैं, उनको पता करने के लिए macroeconomics काम आता है। तो इतना बड़ा स्कोप है macroeconomics का, देख लो कहाँ तक फैला हुआ है, नेशनल इनकम को पता करने तक का ये काम देता है हमें। तो macroeconomics starts with the concept of national income. ये macroeconomics कंसेप्ट से ही नेशनल इनकम से स्टार्ट होता है। It deals with the definition, या यहाँ से हमें पता चलता है कि नेशनल इनकम एक्चुअल में क्या होती है, नेशनल इनकम को पता कैसे करते हैं, जीडीपी और एनडीपी जो आप अभी तक सुनते आ रहे हो ना टीवी में, जीडीपी ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसको बोलते हैं, है ना, इस ये हम सारा सीखेंगे कि ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या होता है, नेट जो है नेशनल डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या होता है। मैं आपको नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट सारा समझाएँगी अब आपको, ठीक है। ये आपका नेक्स्ट चैप्टर ही है, यहाँ पे आपको सब कुछ पता चलेगा जीडीपी क्या होती है, एनडीपी क्या होता है, आप जो न्यूज़ में सुनते हो इसका मीनिंग क्या है, ठीक है बेटा। अब देखो थ्योरी ऑफ एम्प्लॉयमेंट, मैंने तो अभी आपको बताया कि macroeconomics में आप हर चीज़ स्टडी करोगे, आप बड़े लेवल पे स्टडी करोगे, जिसमें मैंने आपको एम्प्लॉयमेंट भी बोला था, एम्प्लॉयमेंट भी थ्योरी को बड़े लेवल के ऊपर स्टडी किया जाता है, क्योंकि इकोनॉमी में जितना लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट उतनी इकोनॉमी अच्छी है। तो macroeconomics स्टडी करता है किससे रिलेटेड थ्योरी को, एम्प्लॉयमेंट से थ्योरी जो रिलेटेड होती है इकोनॉमी में उसको स्टडी करता है। जो केन्स नाम का एक ना इकोनॉमिस्ट हुआ था, उसने एम्प्लॉयमेंट के ऊपर बहुत अच्छी अच्छी जो हैं थ्योरीज लिखी हुई हैं macroeconomics से रिलेटेड, है ना। तो इसका स्कोप इतना बड़ा है। देखो मनी का स्कोप है ना, जो मनी कैसे बनती है, मनी लोगों तक कैसे पहुंचनी चाहिए, मनी की डिस्ट्रीब्यूशन लोगों में कैसे होनी चाहिए, मनी प्रोड्यूसर तक कैसे वर्क करती है, अगर मनी कंट्री में ज़्यादा हो जाए कम हो जाए तो इसका क्या फैक्ट पड़ता है, सब कुछ हम इसमें पढ़ते हैं। और देखो creation of money by the commercial bank, जो कमर्शियल बैंक है जिसमें हम पैसे जमा करवाते हैं वो मनी कैसे बनाते हैं। ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है macroeconomics. अब आप बोलोगे कमर्शियल बैंक्स कैसे बनाते हैं मनी, कमर्शियल बैंक्स बट बेटा राइट नहीं होता पैसे पैसे बनाने का, वो तो आरबीआई के पास होता है। लेकिन कमर्शियल बैंक्स जो हैं बहुत चालाकी से काम करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पैसे का स्टोर अपने पास रखते हैं और उसको इस तरीके से यूज़ करते हैं, तभी तो बैंक्स चलते हैं बेटा। Linked to it is the role of central bank of a country. जो देखो जो कमर्शियल बैंक्स है उनका लिंक किसके साथ होता है, सेंट्रल बैंक के पास साथ होता है, और हमारी reserve bank of India central bank है बेटा। अब देखो theory of general price level, country में जो चीज़ें बिकती हैं उनका प्राइस स्टेबल ही रहे, इसकी पूरी पूरी कोशिश macroeconomics के जरिए की जाती है। This is yet another significance, ये अभी भी एक दूसरा कंपोनेंट है macroeconomics का, लिंक्ड टू इट जो इसके साथ जुड़ा हुआ है। It is the role of जो है कंट्री इन जो है मतलब रेगुलेट टू रेगुलेट होता ही है, regulate to the supply of money, मतलब कंट्री में पैसे की सप्लाई अच्छी बनी रहे, ठीक बनी रहे, ऐसा नहीं कि कभी पैसा कम हो जाए कभी कैसा पैसा बढ़ जाए। अगर पैसा कम हुआ तो लोगों के पास खाने को लाले पड़ जाएँगे, अगर लोगों के पास पैसा ज़्यादा हुआ तो लोग पैसे ज़्यादा उड़ाएँगे, जिससे मतलब कंट्री को नुकसान होगा, उनका जो है कंट्री का पैसा कम गिरेगा, लोगों के हाथ में पैसे की वैल्यू नहीं रहेगी, है ना। तो रोल ऑफ गवर्नमेंट है, जो गवर्नमेंट का रोल है वो भी macroeconomics में दिखाया जाता है। Macroeconomics study the government budget, आप देखते हो ना जो बजट पास किया जाता है ना, उससे रिलेटेड जो है फैक्ट वगैरह सब कुछ दिखाया जाता है भी कितना पैसा गवर्नमेंट ने किधर लगाया है या किधर लगाना है, ये सारा कुछ macroeconomics में गवर्नमेंट की जो एक्टिविटीज़ होती हैं, कितना इनकम है गवर्नमेंट की, कितना खर्चा है, ये सब कुछ इसमें हम स्टडी करते हैं बेटा। अब देखो एक्सचेंज रेट एंड बीओपी जो है, एक्सचेंज रेट का मीनिंग क्या है, मान लो मेरे पास एक रुपया, सॉरी मेरे पास मान लो हंड्रेड रुपीज़ हैं, मुझे मुझे उस हंड्रेड रुपीज़ के बदले कितने डॉलर्स मिलेंगे, कितनी बाहरली करेंसी मिलेगी, वो होता है एक्सचेंज रेट कि मेरी करेंसी का मूल्य बाहरली कंट्री में कितना है या बाहरली कंट्री की करेंसी का मूल्य मेरी करेंसी में कितना है। और बीओपी बैलेंस ऑफ पेमेंट होता है। बैलेंस ऑफ पेमेंट का मतलब है कि हमारा दूसरी कंट्री के साथ एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का बिजनेस कैसा है, ये सब हम macroeconomics में स्टडी करते हैं। तो determination of exchange rate and the way is managed is an important element of the scope of macroeconomics. ये सबसे इंपॉर्टेंट स्कोप होता है बेटा macroeconomics का कि एक्सचेंज रेट आप कितने पैसे के बदले में डॉलर खरीदोगे, आपका कंट्री के साथ व्यवहार कैसा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस कैसा है, ये चीज़ें मेन है बेटा macroeconomics में। अब देखो अब इसके सिग्निफिकेंस, इसके फायदे क्या हैं, क्यों macroeconomics को स्टडी करना बेहतर माना जाता है।
अब देखो बेटा, सबसे पहले डिस्क्रिप्शन ऑफ द इकोनॉमी। हमें इकोनॉमी के बारे में पता चलता है कि हमारी कंट्री किस लेवल के ऊपर खड़ी है, हमारी कंट्री में किस चीज़ों की कमी है, हमारी कंट्री में नेशनल इनकम कितनी है, लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट कितना है, कितने लोग अनएम्प्लॉयड हैं, सब कुछ हम एक नज़र में इकोनॉमी के ऊपर मार लेते हैं अगर हम macroeconomics को स्टडी कर ले तो, ठीक है। जबकि माइक्रो में तो हमें अकेले अकेले पर्सन की स्टडी करनी पड़ेगी, macroeconomics से उठाओ, इससे हमें सारी कंट्री की एज अ होल स्टडी करने को मिलेगी, तो सबसे बड़ा फायदा तो यही है। तो डिस्क्रिप्शन यानी कि हम डिस्क्राइब कर सकते हैं इकोनॉमी के। तो macroeconomics ऑफर करता है हमें डीप डिस्क्रिप्शन इकोनॉमी की, हम गहराई से जान पाते हैं अपनी अर्थव्यवस्था को। सबसे पहले जैसे हम क्या क्या, जैसे हमें नेशनल इनकम कैसे एस्टिमेट करते हैं ये हमें पता चल जाता है। हमें जो अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी है, उससे जुड़ी प्रॉब्लम्स हैं, इसको कैसे हैंडल करना है, ये सब कुछ हम स्टडी कर लेते हैं। गवर्नमेंट का बजट है, उसको बनाने का तरीका, इकोनॉमी में गवर्नमेंट जो है इस बजट को कैसे रेगुलेट करती है, ये सब कुछ हम सीख लेते हैं, ठीक है। अब देखो होगा road map of growth and development. अगर हम macroeconomics को स्टडी कर लें तो हमें पता चल जाएगा कि हमारी इकोनॉमी में कितनी डेवलपमेंट हुई है, कितनी हमारी जो इकोनॉमी है वो आगे बढ़ी है या कितनी पीछे हटी है, सारा कुछ हमें पता चल जाता है, चल जाता है। अकेला अकेला कंसेप्ट रीड करने की जरूरत नहीं है, macroeconomics को रीड करो। macroeconomics ऑफर करता है हमें रोड मैप, यानी कि एक हल्का सा व्यू देता है ग्रोथ और डेवलपमेंट का। ये programs and policies economic growth की and drone are assessing to need the means of the economy, और हमें जो इकोनॉमी को बेहतर बनाने के मीन्स हैं उनको मुहैया करवाता है macroeconomics बेटा, ठीक है। स्कोप में पढ़ना है कि आपने क्या क्या रीड करना है, सिग्निफिकेंस में आपने पढ़ना है कि इकोनॉमी को पढ़ने के फायदे क्या हैं, ठीक है, दोनों में डिफरेंस क्रिएट रखना है। अब तीसरा है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। हमारी कंट्री में स्टेबिलिटी बनी रहे, ये फायदा होता है macroeconomics को स्टडी करने का। अगर हम macroeconomics को स्टडी कर लेंगे मैक्रो को, तो हमें पता चल जाएगा कि हमें अपनी कंट्री की स्टेबिलिटी कितनी रखनी है, कितने प्राइस हमें अपनी कंट्री की चीज़ों के बढ़ाने हैं, कितने घटाने हैं, सब कुछ पता चल जाता है। Study of macroeconomics helps economic stability, this is achieved through appropriate monetary policy. अब जो इकोनॉमी में अगर पैसे की बढ़ोतरी है या प्राइस बढ़ रहे हैं, प्राइस, प्राइस घट रहे हैं, तो या फिर लोगों के हाथ में पैसा ज़्यादा है, पैसा कम है, इस चीज़ को हैंडल करने के लिए macroeconomics को स्टडी करने के बाद गवर्नमेंट ने दो पॉलिसीज बनाई हुई हैं। एक पॉलिसी का नाम है मॉनेटरी पॉलिसी, दूसरी पॉलिसी का नाम है बेटा फिस्कल पॉलिसी। उन दोनों को रीड करते हैं macroeconomics में, ठीक है बेटा। आगे है number fourth, very very important, BOP. BOP status of a country reward performance of the country. Yes, BOP जो है हमारी एक रिवॉर्ड है, हमारे लिए एक प्राइज ही होता है। प्राइज का मतलब क्या है कि मतलब हमारे लिए एक ट्रॉफी से कम नहीं होता बीओपी। जिसका बीओपी जितना अच्छा उस कंट्री की सिचुएशन उतनी अच्छी।
बीओपी का मीनिंग क्या है कि हमारी कंट्री का दूसरी कंट्री के साथ एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस कैसा है, हम कैसे दूसरी कंट्रीज के साथ डील कर रहे हैं, कहीं हम ऐसा तो नहीं कि चीज़ें ज़्यादा मंगवा रहे हैं और कम भेज रही है, या फिर ऐसा तो नहीं कि चीज़ें हम ज़्यादा भेज रहे हैं कम मंगवा रहे हैं, या फिर ऐसा तो नहीं कि चीज़ें जितनी मंगवाई जा रही हैं उतनी भेजी जा रही हैं। ये सब कुछ हम बीओपी में काउंट करेंगे और बीओपी macroeconomics का कंसेप्ट है। और नंबर पाँच, problems of poverty and employ environment pollution. जब हम macroeconomics को स्टडी करेंगे एज अ होल लेवल पे तो हमें पता चलेगा कि हमारी कंट्री किस लेवल पे पड़ी खड़ी है, कि हमारी कंट्री में पॉवर्टी ज़्यादा है या नहीं है, क्या हमारी कंट्री में पॉल्यूशन ज़्यादा है या नहीं है। ये चीज़ें आपको ये भी लिंक्ड हैं, ये है बेटा सब कुछ लिंक्ड है यहाँ पे। Macroeconomics offers insight into the inside, यानी कि अंदर की तरफ देख, देखने का मौका देती है हमें macroeconomics. पावर्टी कितनी है, किस लेवल तक है, कितने परसेंट लोग हमारी कंट्री में गरीब हैं, कितने अमीर हैं, सब कुछ पता चलता है। And environment pollution, it is by using macro जो है बेटा, ये एक मिनट बेटा, मैक्रो मॉडल्स आएगा यहाँ पे बेटा, मॉडल्स दैट दीज प्रॉब्लम्स। कुछ मॉडल्स होते हैं इकोनॉमिक्स में, क्योंकि आप तो नहीं नए हो अभी तो आपको नहीं पता मॉडल्स के बारे में। मॉडल्स का मतलब है किसी सिचुएशन को शुरू से लेके एंड तक डिस्क्राइब करना और लास्ट में उसके व्यूज़ देना कि ये चीज़ ऐसे नहीं ऐसे हो सकती है। तो मॉडल जो हैं वो एड्रेस किए जाते हैं, उनको प्रोवाइड किया जाता है प्रॉब्लम्स को हैंडल करने के लिए। और देखो पॉलिसी फॉर्मुलेशन, गवर्नमेंट को यहाँ पे लगता है कि ये चीज़ ऐसे नहीं बनेगी, यहाँ पे पैसे की ज़रूरत है, यहाँ पे लोगों को कोऑपरेट की ज़रूरत है, यहाँ पे लोगों को ये चीज़ चाहिए, तो वहाँ पे गवर्नमेंट पॉलिसीज़ भी बना देती है। Information relating to macro economics variable is welfare in the formulation of policies. ये देखो गवर्नमेंट ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, लोगों को आसानी से काम मुहैया करवाने के लिए, लोगों का फ़ायदा करने के लिए, कुछ कानूनों को मनवाने के लिए पॉलिसीज़ को फॉर्मेट करती है बेटा। इसी के साथ ही आपका चैप्टर नंबर वन भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे बेटा। Okay, thank you.